नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस YouTube channel uniquely SPS पर। तो दोस्तों देखिए, आज ये बहुत ही सुंदर सा गोल्डन जो साइप्रस प्लांट है, ये मैं नर्सरी से लेके आया हूँ। हंड्रेड रुपीज़ का मुझे नर्सरी से मिला ये। तो आज हम इसकी रिपोर्टिंग के बारे में बात करेंगे, इसकी केयर के बारे में बात करेंगे। तो इसके लिए मैंने सॉइल मिक्सचर लिया है। सॉइल मिक्सचर वेल ड्रेन्ड होना चाहिए, जिसमें थर्टी परसेंट मैंने सैंड ली है, थर्टी परसेंट इसमें हमारी जो नॉर्मल गार्डन सॉइल है और बाकी फोर्टी परसेंट इसके अंदर वर्मी कंपोस्ट और गोबर खाद मिक्स है दोस्तों। तो दोस्तों इसके लिए देखिए, ये मैंने खुद का ही कास्ट किया हुआ एक गमला यूज़ कर रहा हूँ, जो कि सीमेंट का बना हुआ है। ये मैंने खुद ही किसी बाल्टी के अंदर एक बार कास्ट किया था, काफ़ी पुराना गमला है तो काफ़ी मज़बूत रहता है। तो इसके अंदर मैंने नीचे छेद के ऊपर छोटा सा एक कोई पत्थर सा रख दिया ताकि पानी निकले ना। थोड़ी सी मिट्टी डालेंगे हम इसके अंदर और देखेंगे कि एक्चुअली में इसका लेवल कितना आता है, उसी हिसाब से हम इसकी रिपोर्टिंग करेंगे। इस पौधे को ये गोल्डन बहुत ही खूबसूरत लगता है। जिस जिस हिस्से में इसके धूप आती है वहाँ एक गोल्डन हो जाता है। ये देखिए, थोड़ा सा साफ फंजीसाइड हमें डाल दूंगा ताकि कोई भी फंगल इन्फेक्शन, रूट रॉटिंग ना हो इसमें। ये आधी चम्मच मैंने मिट्टी में थोड़ा सा मिला दूंगा मैं। तो ये देखिए, तो इसमें जिस तरफ धूप पड़ती है दोस्तों वहाँ तो ये गोल्डन कलर का हो जाता है और जिस तरफ धूप नहीं पड़ती वहाँ ये थोड़ा डार्क ग्रीन कलर का रहता है। बहुत ही खूबसूरत टाइप का प्लांट है और रफ टफ है दोस्तों, एवरग्रीन हमेशा रहता है और दिखने में बहुत ही खूबसूरत रहता है। तो अगर आपके पास कोई बालकनी है जहाँ पर आपको कोई हाइट वाला प्लांट चाहिए तो आप वहाँ इसको ग्रो कर सकते हैं। विद इन एक या दो साल के अंदर इसकी हाइट चार से पाँच फुट तक भी आपकी बढ़ सकती है दोस्तों। तो देखिए, ये इसमें इस, इन्होंने काफ़ी रेड कलर की जो सॉइल होती है, तो काफ़ी चिपचिपी सॉइल होती है ये, ये ज़्यादा पानी को होल्ड करके रखती है। तो हमें इस टाइप की सॉइल नहीं चाहिए क्योंकि नर्सरी से आते हैं दूर से इंपोर्ट होकर, तो ये ऐसे ही ग्रो होते हैं दोस्तों। तो हम इसमें से जितनी हो सकेगा हम ये मिट्टी निकालने की कोशिश करेंगे साइड से। ये देखिए, जेंटली रिमूव करना है, ज़्यादा रूट्स ब्रेक ना हो इसकी, हमें इस चीज़ का ध्यान रखना है। ये देखिए, हमने जितना भी इसमें, क्योंकि ये ज़्यादा जो पौधा था ये पूरा रूट बाउंड हो चुका था इस इसमें, तो हम बिल्कुल जेंटली इसकी जितनी भी एक्स्ट्रा मिट्टी है इसको रिमूव कर लेंगे दोस्तों। सॉइल मिक्सचर में बस हमें ये ध्यान रखना है कि पानी खड़ा नहीं होना चाहिए इसमें, तो इसलिए हमने इसमें जो सैंड है वो डाली है थर्टी परसेंट। ये देखिए, ये मैं हाइट मुझे मेरे हिसाब से थोड़ी सी कम लग रही है तो थोड़ी सी और मैं मिट्टी डालने वाला हूँ।
ये मैंने जो पौधा है ये बीच में प्लेस कर दिया है। और दोस्तों याद होगा आप लोगों को, मैं एक, एक मैंने वीडियो अपनी टेरेस गार्डन की आप लोगों के साथ शेयर करी थी, उसमें मैंने इतना ही मैं एक जो है जूनिपर का ये साइप्रस का पौधा लेकर आया था। तो आज वो कम से कम भी तीन फुट से ऊपर उसकी हाइट हो चुकी है दोस्तों। तो ऐसे ही मैं, मुझे बहुत खूबसूरत लगते हैं ये पौधे। इनको आप डायरेक्ट ब्राइट लाइट में भी रख सकते हो और धूप में भी रख सकते हो। तो बहुत ही रफ टफ पौधा होता है, बस पानी का थोड़ा ध्यान रखना होता है और इजी टू ग्रो होता है ये। चारों तरफ से हम मिट्टी डाल देंगे और दबा देंगे इसको अच्छे से, ताकि कहीं भी ज़्यादा एयर गैप ना रहे। इसको आप टेराकोटा के गमले में भी लगा सकते हो और सीमेंट वाले में भी। बहुत अच्छे रिजल्ट देता है, ज़्यादा इजी टू ग्रो टाइप का प्लांट है, ज़्यादा केयर की रिक्वायरमेंट नहीं होती इसको और ज़्यादा फर्टिलाइज़र वगैरह की भी नहीं ज़रूरत होती। बस एक बार जो आप लोगों ने डाल दिया वो ही हमेशा इसकी लाइफ में बना रहता है और अच्छे से इसको न्यूट्रिशन प्रोवाइड करता रहता है। साल में एक बार इसको थोड़ा सा कोई भी आप किसी भी टाइप का वर्मी कंपोस्ट या कोई भी टाइप का गोबर खाद आप दे सकते हो। ये देखिए इसकी शेप बहुत सुंदर होती है दोस्तों। तो अब इसमें से हम पानी डालेंगे इसको, ज़्यादा पानी नहीं डालना, बस इतना डालना है कि एक बार पूरी जितनी भी मिट्टी है ये गीली हो जाए। धीरे धीरे करके हमने इसमें देखिए पानी डाल दिया चारों तरफ से। ये देखिए इसमें दो से तीन दिन के लिए हम इसको जो पीछे वाला एरिया है हमारा जहाँ पर धूप नहीं लगती वहाँ पे हम रख देंगे। तो दोस्तों थैंक यू, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें हमारा चैनल। Thanks a lot दोस्तों।